Hello friends, welcome back to my channel diet and fitness. मैं हूं आपकी दोस्त डाइटिशियन आकांक्षा। आज की video में मैं आपको बताने वाली हूं कि varicose veins ke liye कौन सा आहार लेना चाहिए। तो दोस्तों, varicose veins मतलब क्या? आप में से कुछ कुछ लोगों को पता होगा कि varicose veins मतलब जो बढ़ी हुई नसें होती है उन्हें varicose veins कहा जाता है। लेकिन ज़्यादातर अगर आप देखो तो जो लोगों का काम ज़्यादा खड़े होकर होता है उनके पैरों के पंजों की जो नसें हैं वो बहुत ही ज़्यादा फूल जाती है और वो बाहर से दिखाई भी देती है, नीले नीले रंग की नसें, उन्हें varicose veins कहते हैं। तो जैसे कि मैंने बताया कि जो लोगों का काम ज़्यादातर खड़े होकर होता है उनका क्या होता है, दिन भर उनका जो शरीर का वजन होता है सारा दबाव उनके पैरों के ऊपर आ जाता है और उस कारण उनकी पैरों की या फिर पैरों के पंजों की नसें फूल जाती है। क्यों होता है ये दोस्तों? क्योंकि जो पैरों में जो वॉल होता है जो खून का नियंत्रण करता है उसके ऊपर दबाव आने के कारण खून जो होता है वो ऊपर की तरफ चढ़ता नहीं है, फिर सारा खून जो है वो नीचे की तरफ जम जाता है और फिर उसके कारण ये varicose veins होती है। बहुत ही ज़्यादा दर्द है, जलन है या फिर सूजन है, ऐसी काफ़ी परेशानी होने लगती है varicose veins के साथ। तो इसीलिए सही समय पे डॉक्टर से जांच करवाना, सही समय पे सही ट्रीटमेंट लेना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। सही मेडिकल ट्रीटमेंट के साथ साथ हम आज की video में ये देखेंगे कि आहार में ऐसे कौन से कौन से पदार्थ है जो लेने से आपको varicose veins के जो लक्षण होते हैं यानी कि दर्द है, जलन है, सूजन है, ये सारे लक्षण कम होने के लिए मदद होगी। तो बिना किसी देरी के शुरू करेंगे आज का video. लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी कोई भी नई video जब भी आएगी तो उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी। सबसे पहला पदार्थ है लहसुन। तो लहसुन जो होती है वो हमारे खून के अंदर से और हमारे शरीर के अंदर से जो भी हानिकारक पदार्थ होते हैं यानी कि टॉक्सिन्स होते हैं उन्हें बाहर निकालने के लिए बहुत ज़्यादा मदद करती है। और उसी के साथ साथ हमारे शरीर में जो रक्त का परिसंचरण यानी कि जो ब्लड सर्कुलेशन होता है उसे नियमित रखने के लिए भी ये बहुत ज़्यादा मदद करती है। अगर कोलेस्टेरॉल की प्रॉब्लम है तो भी लहसुन बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होती है ऐसे लोगों के लिए। तो रोज़ सुबह है एक या दो कली अगर आप खाते हो कच्ची लहसुन की तो वो varicose veins से राहत देने के लिए भी मदद करेगा। दूसरा पदार्थ है जैतून का तेल। तो जैतून का तेल यानी कि ऑलिव ऑयल आजकल बहुत ही ज़्यादा आने लगा है मार्केट में, बहुत ज़्यादा कॉमन होने लगा है। तो हमारे शरीर में जो ब्लड सर्कुलेशन होता है, रक्त का जो परिसंचरण होता है, उसे अच्छा रखने के लिए, उसे तेज़ करने के लिए ये बहुत ज़्यादा मदद करता है।
और उसी के साथ साथ बहुत ही अच्छी मात्रा में इसमें विटामिन ई पाया जाता है। तो आपके सलाद के ऊपर ड्रेसिंग के तौर पे आप डाल के ले सकते हो। और एक बात यहाँ पे मैं बताऊंगी आपको, जैतून के तेल से अगर आप मालिश करते हो पैरों की तो वो भी आपको बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा varicose veins की प्रॉब्लम से राहत देने के लिए। तीसरा पदार्थ है सेब का सिरका। तो दोस्तों सेब का सिरका यानी कि एप्पल साइडर विनेगर जो है वो हमारे शरीर की प्राकृतिक रूप से सफाई करता है अंदर से, यानी कि डिटॉक्सिफिकेशन का काम ये बहुत ही अच्छी तरीके से करता है। रोज़ सुबह कम से कम दो चम्मच अगर आप ले रहे हो पानी के साथ तो आपका जो ब्लड सर्कुलेशन होता है, रक्त का प्रवाह होता है, उसे नियमित रखने के लिए भी ये मदद करता है और वज़न नियंत्रित करने के लिए भी ये बहुत ज़्यादा लाभदायक होता है। क्योंकि जैसे मैंने बताया, लोगों का जो भार, शरीर का जो वज़न होता है वो पैरों के ऊपर ज़्यादा आता है और उसके कारण varicose veins होते हैं। तो अगर आपका वज़न संतुलित है तो ज़्यादा अगर आपको खड़ा रह के काम करना है फिर भी ज़्यादा वज़न पैरों के ऊपर नहीं आएगा और इस तरीके से फिर हम varicose veins की जो प्रॉब्लम होती है उसे कम कर सकते हैं या फिर उसे टाल सकते हैं। चौथा पदार्थ है अलसी। अलसी जो है यानी कि फ्लैक्स सीड जो है वो बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होती है हमारे शरीर के बहुत सारे प्रॉब्लम्स के लिए। इसके अंदर बहुत ही अच्छी मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स पाए जाते हैं जो कि दर्द है या फिर सूजन है, जलन है, इसे कम करने के लिए बहुत ज़्यादा मदद करते हैं। तो अलसी का सेवन आप कर सकते हो। सूखा चटनी बना के लेते हो अगर अलसी का रोज़ तो बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा। अलसी के साथ काले तिल जो होते हैं ऐसे मिक्स करके आप सूखा चटनी बना सकते हो। अलसी के साथ साथ चिया सीड्स जो होते हैं वो भी बहुत ही ज़्यादा मदद करते हैं varicose veins की प्रॉब्लम्स को कम करने के लिए। पांचवा पदार्थ है अखरोट। तो अखरोट जो होता है वो रक्त वाहिकाओं को मजबूत करता है और इसी तरीके से ये varicose veins ke liye लाभदायक होता है। उसी के साथ साथ ये भी ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है, इसलिए अखरोट का सेवन आप कर सकते हो रोज़ाना। नहीं तो जैसे जैतून के तेल का है वैसे ही अखरोट के तेल से भी अगर आप मसाज करते हो, ऊपर से लगाते हो तो उससे भी बहुत ज़्यादा मदद होती है। छठा पदार्थ है लाल शिमला मिर्च। अलग-अलग प्रकार की जो कलरफुल सब्जियां होती है, खास तौर पे हरी और लाल शिमला मिर्च की अगर हम बात करें तो वो बायोफ्लेवोनॉइड से भरपूर होती है। उसी के साथ इसमें बहुत ही अच्छी मात्रा में विटामिन सी भी पाया जाता है। तो जो लक्षण होते हैं varicose veins के, उसे कम करने के लिए ये बहुत ज़्यादा मदद करती है। सातवां पदार्थ है चुकंदर। होमोसिस्टीन नाम का जो एक घटक होता है वो हमारी रक्त की कोशिकाओं को डैमेज करता है, यानी कि नुकसान करता है। और चुकंदर जो है वो इस होमोसिस्टीन का लेवल कम करने के लिए बहुत ज़्यादा मदद करता है। इसीलिए अगर varicose veins की प्रॉब्लम है, बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा है, बहुत ज़्यादा सूजन हुई है पैरों में, तो ऐसे समय पे चुकंदर का जूस है या फिर चुकंदर सलाद में आप ले सकते हो।
उबाल के अगर आप खाते हो तो वो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। उसके ऊपर थोड़ा सा मसाला, थोड़ा सा नमक डाल के लेना है तो बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगता है और आपके varicose veins के प्रॉब्लम्स को भी ये कम करेगा। आठवां पदार्थ है अदरक। तो दोस्तों अदरक जो होता है बहुत ही ज़्यादा गुणकारी होता है। वैसे भी हम हमारे रोज़ के खाने में डालते हैं, इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अगर आप इस्तेमाल नहीं करते हो अदरक का तो आपको तुरंत चालू कर देना चाहिए, क्योंकि अदरक हमारे डाइजेशन के लिए अच्छा होता है, यानी कि पाचन के लिए बहुत अच्छा होता है। उसी के साथ साथ हमारे रक्त प्रवाह को भी ये नियमित करता है। तो ख़ास तौर पे अगर varicose veins है, आपको varicose veins की प्रॉब्लम है, तो ऐसे समय पे आपके रोज़ के खाने में अदरक का समावेश आप ज़रूर कर सकते हो। ये आपके पाचन को भी अच्छा रखेगा और varicose veins की प्रॉब्लम को कम करेगा। नौवां पदार्थ है विटामिन सी युक्त फल। तो विटामिन सी युक्त फल जो होते हैं अलग-अलग प्रकार के, वो रूटीन नाम के एक घटक से भरपूर होते हैं और हमारी जो ब्लड कैपिलरीज होते हैं उन्हें ये मजबूती देते हैं और हमारी रक्त की जो नसें होती है उन्हें भी ये रक्षण करते हैं। इसी के कारण अगर आपको varicose veins की कोई भी समस्या है तो ऐसे समय पे विटामिन सी युक्त फलों का अच्छे से समावेश करना चाहिए आहार में। इससे शरीर को बहुत ही अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स भी मिलते हैं और हमारे शरीर को बहुत ही अच्छी तरीके से हाइड्रेटेड भी रखते हैं। तो इसी के कारण जो भी फल होते हैं, संतरा, मौसम्बी, नींबू, आंवला, अलग-अलग प्रकार के बहुत सारे फल होते हैं, अंगूर है, चेरी है, या फिर और एक मैं यहाँ पे बताना चाहूँगी आपको, कुट्टू का आटा जो है, यानी कि सिंघाड़े का आटा जो है, इसका समावेश भी आप आहार में कर सकते हो, बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा आपको। दसवां पदार्थ है जलकुंभी। तो जलकुंभी यानी कि कुछ कुछ पानी की वनस्पति ऐसी होती है जो भी varicose veins ke liye बहुत ही ज़्यादा मदद करती है। Vitamin K, B complex, vitamin C, vitamin E ऐसे बहुत सारे विटामिन से भरपूर होती है और कैल्शियम और कॉपर जैसे मिनरल्स भी बहुत ही अच्छी मात्रा में होते हैं इनमें। तो इसीलिए ये varicose veins के लक्षण कम करते हैं, हमारा जो ब्लड सर्कुलेशन होता है उसे ये नियमित करते हैं। तो आपको अगर मिल जाए इसमें से कोई जलकुंभी जो वनस्पति होती है तो उसका समावेश भी आप आहार में कर सकते हो, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि वो जो वनस्पति आप ले रहे हो वो जलकुंभी ही है। तो अगर आपको मिलती है तो आपके सलाद के तौर पे आप इसका समावेश भी कर सकते हो। तो दोस्तों ये सारे वो पदार्थ थे जो आपको varicose veins के लक्षण कम करने के लिए मदद करेंगे। इन्हीं के साथ साथ हल्की फुल्की exercise है और मसाज भी आपको करना है और पानी की मात्रा भी अच्छी लेनी है, यानी कि कम से कम तीन से चार लीटर पानी आपको दिन भर में पीना है, ताकि जो भी टॉक्सिन्स होते हैं शरीर में, सारी जो अशुद्धि होती है शरीर की, वो सारी बाहर निकल जाएगी। तो आज की video के लिए बस इतना ही दोस्तों।
उम्मीद करती हूँ कि आपको ये video पसंद आया होगा। अगर आपको ये video पसंद आया है तो video को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ इस video को शेयर भी करें। मैं अब आपसे मिलूंगी अगले video में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।